नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अशोक और स्वागत है आपका Mechanical Nexus में। आज हम बात करेंगे submerged arc welding के बारे में, तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए, सबमर्ज्ड का मतलब होता है डूबा हुआ। इस वेल्डिंग में जो हमारी आर्क है वो हमारी फ्यूजिबल flux के कारण डूबी हुई होती है, यानी कि दिखती नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके ऊपर पूरा का पूरा हमारा flux की एक मोटी लेयर होती है। क्योंकि यहाँ पे हमारी जो आर्क है वो दिखती नहीं है, डूबी हुई है, सबमर्ज है, इसलिए इस वेल्डिंग को कुछ अदर नेम्स जैसे कि hidden arc welding, hidden arc welding या फिर sub arc welding, sub arc welding के नाम से भी जाना जाता है। अब हम बात करेंगे इस वेल्डिंग में यूज होने वाले अलग-अलग पार्ट की बहुत डिटेल में, फिर उसके बाद हम इसके Working Principle और एडवांटेज और डिसएडवांटेज एंड एप्लीकेशन को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं इसमें यूज होने वाले इलेक्ट्रोड की। देखिए दोस्तों, इसमें जो इलेक्ट्रोड यूज होता है वो कंज्यूमेबल टाइप होता है। कंज्यूमेबल मतलब जो खर्च होता है। यह है हमारा कंज्यूमेबल इलेक्ट्रोड, यानी कि ये हमारा पूरा का पूरा मेल्ट होके हमारे गैप में भर जाएगा। और जो हमारा यहाँ इलेक्ट्रोड है वो हमारा वायर टाइप का होता है, यानी कि इसकी शेप ऑलमोस्ट वायर जैसी होती है। वायर का रखने का कारण ये होता है कि इसको हम एक वायर, वायर रील के ऊपर पूरे के पूरे तरह से भर के रखते हैं ताकि वो धीरे-धीरे खर्च होती चली जाए, धीरे-धीरे आगे एडवांस होती चली जाए और यहाँ पे जो भी हमारा गैप है उसमें मेटल फिल होता चला जाए। तो हमारा ये वायर शेप की बनाई जाती है। अब हम बात करते हैं इसमें यूज होने वाले पावर सोर्स की, कि submerged arc welding में कौन सा हम पावर सोर्स यूज करते हैं। तो देखिए, submerged arc welding में आप एसी या फिर डीसी दोनों यूज कर सकते हैं। चाहे तो आप एसी यूज कर लीजिए, डीसी यूज कर लीजिए, मगर कोई भी यूज करें इसकी जो रिक्वायरमेंट है वो है हाई करंट की। इसमें आपको हाई करंट देना पड़ेगा और ये जो हाई करंट होता है ये लगभग लगभग हमारा 200 एम्पियर से लेकर 1200 एम्पियर तक होता है। अब इसके अंदर बात करते हैं पावर सोर्स में जो हम यूज करते हैं पोलैरिटी, वो बहुत इंपॉर्टेंट है। Submerged arc welding में हम रिवर्स पोलैरिटी यूज करते हैं, तो यहाँ पे हम यूज करेंगे रिवर्स पोलैरिटी। ठीक है, ये रिवर्स पोलैरिटी क्या होती है मैंने अपनी अदर्स वीडियो में बहुत अच्छे से समझाया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके देखिए, आपको बहुत अच्छा आइडिया लगेगा पोलैरिटी के बारे में। तो जो रिवर्स पोलैरिटी है हम यूज करते हैं इसमें डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव। ठीक है, जो हमारी डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव जो पोलैरिटी होती है वो क्या करती है, इसके कारण जो हमारा वायर होता है, जो इलेक्ट्रोड से कनेक्ट होता है, ये तो होता है पॉजिटिव, और जो हमारा वर्क पीस से कनेक्ट होता है ये होता है नेगेटिव। तो इसको कहते हैं हम डायरेक्ट करंट इलेक्ट्रोड पॉजिटिव। ये क्यों करी जाती है इसको समझिए। देखिए जो भी हमारा पॉजिटिव टर्मिनल्स होता है वहाँ पे हीट का जनरेशन ज़्यादा होगा, यानी यहाँ पे जो हीट जनरेशन होगी वो ज़्यादा होगी किसके कंपैरिजन में, नेगेटिव के कंपैरिजन में। तो यानी हमारा वर्क पीस तो कम हीट रहेगा मगर इलेक्ट्रोड बहुत ज़्यादा हीट हो जाएगा। एक तो इलेक्ट्रोड वैसे ही पतला वायर शेप में, ऊपर से यहाँ ज़्यादा करंट दे रहे हैं, तो इससे एक चीज़ आपको समझ में आई होगी, यहाँ पे डिपोजिशन रेट बहुत ज़्यादा हो जाएगा, क्योंकि हल्की सी आर्क से ही, बहुत हल्की हीट से ही ये पिघल के हमारे ग्रुप में गिरने लग जाएगा। तो हाई डिपोजिशन रेट को ये इंट्रोड्यूस करता है पोलैरिटी। अब हम बात करते हैं इसके अंदर यूज होने वाले flux की, जो कि एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है flux. देखिए submerged arc welding में जो flux यूज किया जाता है वो किस टाइप का होता है, ये जनरली हमारा ग्रेनुलर फ्यूजिबल, फ्यूजिबल मटेरियल का बनाया जाता है। थोड़ा इसको समझ लेते हैं, ये ग्रेनुलर क्या होता है, फ्यूजिबल मटेरियल क्या होता है। जैसे कि बात करें हम, सिलिका हो गया, ठीक है, आयरन ऑक्साइड हो गया, और हमारा मैग्नीशियम ऑक्साइड, और भी सब्सटेंस हो सकते हैं। इन सबको क्या करा जाता है, फ्यूज्ड कर लिया जाता है, पिघलाकर। उसके बाद इन, इनका जो हमारा फ्यूज्ड होने के बाद जो सब्सटेंस मिलता है उसको हम क्रैक कर लेते हैं बहुत फाइन पार्टिकल्स में या फिर ग्रेनुलर कुछ दानेदार शेप में। तो इस दानेदार शेप को ही ग्रेनुलर कहा जाता है। तो इस टाइप का आपका ये flux होता है। और ये जो flux होता है ये हमारा flux hopper में भरा हुआ होता है। flux hopper एक तरह से समझ लीजिए इसका कंटेनर है जिसके अंदर flux होता है, जो कि एक ट्यूब से कनेक्टेड होता है और ये ऑटोमेटिकली हमारे कंट्रोल यूनिट से भी कनेक्ट होता है। ये अपने आप ही आपकी वेल्डिंग होने से पहले flux को डालता चला जाएगा और ये मैकेनिज्म इस तरह वर्क करता है। जो हमारी वेल्डिंग हो जाती है तो जो हमारा flux बचता है उसको हम वैक्यूम पंप के द्वारा द्वारा इस हॉपर flux में ऐड कर लेते हैं। इस तरह से हमारे उसकी वेस्टेज बचती है। अब हम बात कर लेते हैं इसमें भाई ये flux करेगा क्या। देखिए इसको समझने के लिए एक छोटी सी यहाँ पे आपको एक diagram से समझाता हूँ। ये मेरा इलेक्ट्रोड है, ओके, ये इलेक्ट्रोड और ये मेरा स्पार्क है हुआ, और ये मेरा वर्क पीस है जिसमें इस ग्रुप को मेरे को फिल करना है, ठीक है। ये मेरा वर्क पीस है, ये मेरा इलेक्ट्रोड है, इलेक्ट्रोड, और इसके चारों तरफ, ये चारों तरफ ये मेरा जो ग्रीन डॉटेड में देख रहे हैं ये दानेदार flux है, जिसको मैंने अभी आपको समझाया granular flux के नाम से भी जाना जाता है। तो देखिए जब यहाँ पे स्पार्क हुआ यानी वेल्डिंग स्टार्ट हुई, तो ये जो आर्क है ये इस जो इसके नियर बाय जितना भी flux होगा उसको तो मेल्ट कर देगी, ठीक है, और बाहर का flux एज इट इज एक आवरण की तरह उसके ऊपर बैठा रहेगा। तो ये जो flux है क्या करा इसने, एक तो बाहर की जो एटमॉस्फेयर की जो गैसेस है उससे इस मोल्टन मेटल का कांटेक्ट होने से बचाया, जिसके कारण यहाँ पे ऑक्साइड की प्रॉब्लम बिल्कुल भी नहीं होगी। दूसरा एक क्या कर रहा है ये, एक तरह से इसका इंसुलेटर बन रहा है। इंसुलेटर मतलब होता है हीट को बाहर नहीं जाने देगा इस हीट पोर्शन के अंदर से। अब ये हीट को बाहर नहीं जाने देगा तो ये अंदर की हीट जाएगी कहाँ, वो हीट क्या करेगी, इस मेटल को और कंपोज कर देगी यानी और मेल्ट कर देगी। साथ के साथ यहाँ पे आपका फिलर मटेरियल तो ऐड होए जा रहा है, इस कारण आपके यहाँ पे जो पेनिट्रेशन है जिसको हम कहते हैं depth of penetration, depth of penetration वो बहुत ज़्यादा हो जाती है इस submerged arc welding के कारण, ठीक है। अब देखिए दूसरा ये flux करता क्या है, एक यहाँ पे अब जब ये हीट बाहर नहीं जाएगी तो यहाँ पे जो मोल्टन मेटल हमारा बन गया वेल्डिंग के दौरान उसको ठंडा होने में बहुत टाइम लगेगा, क्योंकि एक तरह से वो ढका हुआ है, शील्ड हो रखा है, एक तरह से इंसुलेटर से कवर्ड है, तो इसके अंदर थर्मल स्ट्रेस भी डेवलप नहीं होंगे, जो कि एक बहुत अच्छी इसकी एडवांटेज है। क्योंकि यहाँ पे पूरी की पूरी हीट यूज करते हैं हम इसी वेल्ड के लिए, इसलिए इस वेल्ड की जो एफिशिएंसी होती है वो बहुत हाई होती है। जनरली जनरली 90% से भी ज़्यादा चली जाती है इस submerged arc welding के अंदर, अगर आपकी शीट की थिकनेस ज़्यादा है। इसलिए हम submerged arc welding में जो शीट यूज़ करते हैं वेल्ड करने में, वो थिक शीट यूज़ करते हैं। ये हम यूज़ करेंगे थिक शीट्स, जिसकी रेंज जनरली 20 mm या इससे ज़्यादा हो सकती है, ठीक है। अलग-अलग बुक में आपको किसी में 15 मिलेगा, किसी में 25 मिलेगा। तो थिक शीट्स में यूज़ की जाती है हमारी submerged arc welding. अब हम इसके थोड़े Working Principle को समझ लेते हैं। देखिए Working Principle बहुत सिंपल है, पूरा का पूरा ऑटोमेटिक है, यानी यहाँ पे आपका जो इलेक्ट्रोड है वो एडवांस अपने आप होगा, जो भी आपने इसमें कंट्रोल यूनिट में फीड किया होगा। पावर सप्लाई भी अपने आप चलेगी, ठीक है। उसके बाद ये ड्राइव भी अपने आप ही लेगा, flux भी अपने आप गिरेगा, तो आपका काम बहुत कम हो गया, यानी यहाँ पे इसको करने के लिए स्किल वर्कर की बिल्कुल भी जरूरत नहीं है।
यहाँ पे जो वेल्डिंग हो रही है, जो आर्क जनरेट हो रही है, वो दिखती भी नहीं है। इसके कारण आंखों का बचाव भी होता है, यानी रेडिएशन आंख को इम्पैक्ट नहीं करती। कुछ एडिशनल हमें फीचर्स परचेस करने की जरूरत नहीं होती, जिसे पीपीई किट के नाम से भी जाना जाता है। ठीक है, अब देखिए इस वेल्ड में हाई डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन मिलता है। दूसरा, ये बहुत फास्ट होती है। कैसी वेल्डिंग है? बहुत फास्ट वेल्डिंग है। फास्ट मतलब इन सेंस, मान लीजिए आप, क्योंकि एक arc welding का ही टाइप है, arc welding दूसरी भी हो सकती है, मगर वहाँ पे जब आप वेल्डिंग करते हैं और बहुत बड़े गैप को भरना पड़ता है तो वहाँ पे आपको मल्टी पास की तरफ बढ़ना पड़ता है। मगर यहाँ पे ये सिंगल पास में ही कितना भी बड़ा ग्रुप हो उसको भर देती है। जो यहाँ पे वेल्ड बनता है बहुत स्मूथ होता है, बहुत ही अच्छा होता है। और मैंने बताया ना अभी, इस हीट के कारण थर्मल क्रैकिंग भी नहीं होती, थर्मल स्ट्रेस भी इंड्यूस्ड नहीं होती। इसके अंदर कोई स्पैटर भी नहीं होता। ठीक है, ये वर्ड समझिए, spatter, S P A double T E R, spatter कहते किसे हैं? जब हम वेल्डिंग करते हैं arc welding, तो आपने देखा होगा आर्क की जो मेटल है इसकी बूंदें गिर गिर के उधर उधर जाती हैं, तो इसी डिसएडवांटेज को, इसी दोष को कहा जाता है स्पैटर। तो इस submerged arc welding में स्पैटर भी नहीं होता है। दूसरा, अब इसमें जो डिसएडवांटेज है वो ये होती है कि यहाँ पे जो पोजीशन है हमारी, जनरली हम फ्लैट पोजीशन का ही यूज़ करते हैं submerged arc welding में, और हीट अफेक्टेड जोन, क्योंकि हाई डेप्थ ऑफ पेनिट्रेशन भी है, वो थोड़ा ज़्यादा होता है। इसका यूज़ हम करते हैं शिप बिल्डिंग में, ऑटोमोबाइल इंडस्ट्री में शिप जहाँ पे बनाई जाती है, क्योंकि शिप में जो, जो हमारी शीट्स यूज़ होती है बहुत हाई थिकनेस की होती है, तो वहाँ पे हम submerged arc welding का यूज़ करते हैं। दूसरा, हाई प्रेशर वेसल जैसे कि बॉयलर, वहाँ पर भी हम इसका यूज़ करते हैं दो शीट को आपस में कनेक्ट करने के लिए। तो ये था दोस्तों submerged arc welding के बारे में। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you for watching.